मिट्टी में मिला दिया गया रणवीर सेना को। नरसंहारी रणवीर सेना प्रमुख अब नहीं है समाज में, ये खुशी की बात है। वैसे नरसंहारी को इस समाज में, इस धरती पर रहने का क्या हक है? खुशी की बात है। ऐसे लोग को जाना ही चाहिए। जो नरसंहार रचाता था, गरीबों के, दलितों के खून से होली खेलता था, वैसे आदमी गया तो अच्छी बात है, जाना ही चाहिए। उसका गांव है Brahmeshwar Mukhiya का, Khopira, उसी क्षेत्र से हम आते हैं। एकदम वहां के गरीब आम जनता नफरत करती है, नाम से नफरत करती है।
उनको मारा Bhumihar, जो Hulas Pandey वो तो Bhumihar समाज से हैं। चिराग जी को क्या कहिएगा, उनके पार्टी के नेता
कहेंगे कि अपराधी, गुंडे, इस सबको आप पार्टी में मत रखिए। हाँ, जो दलितों की बात करते हैं ना, अंबेडकर की बात करते हैं चिराग जी, तो ये अब ये यही लोग से उनकी दलितों की लड़ाई होगी, अंबेडकर का सपना पूरा होगा ऐसे लोगों को पार्टी में रख करके, तो ऐसे लोगों को नहीं रखना चाहिए।
रणवीर सेना के प्रमुख Brahmeshwar Mukhiya की हत्याकांड में जो मुख्य आरोपित हैं Hulas Pandey, लोजपा रामविलास के नेता हैं और एमएलसी भी रह चुके हैं। इसी मुद्दे पे हम बात करेंगे। हमारे साथ अभी Manoj Manzil हैं, भाकपा माले के विधायक हैं। कैसे देख रहे हैं Hulas Pandey आपके ही क्षेत्र के नेता हैं?
देखिए, अब Brahmeshwar Mukhiya तो एक नरसंहारी थे, Dalit गरीबों की सामंती जुल्म उत्पीड़न से मुक्ति की जो लड़ाई चल रही थी, आज़ादी की लड़ाई चल रही थी, मान सम्मान की लड़ाई, उसी को कुचलने के लिए, उनके क्रांतिकारी गोलबंदी को कुचलने के लिए, उनके क्रांतिकारी जन उभार जन आंदोलन को कुचलने के लिए ये सामंती उत्पीड़न, सामंती जुल्म और सितम का सत्ता बरकरार रहे, जो माले के नेतृत्व में जो चुनौती दी जा रही थी, उसी को कुचलने के लिए ये नरसंहार रचाना शुरू किए। तो जिस तरीके से रणवीर सेना खत्म हो गई, Brahmeshwar Mukhiya भी खत्म हो गए, वैसे नरसंहारी को इस समाज में, इस धरती पर रहने का क्या हक है, क्या औचित्य है? इसलिए हमें तो भाई खुशी की बात है, ऐसे लोग को जाना ही चाहिए। अरे भाई, दूध मुहे बच्चों का कत्ल किया, घर में पल रहे बच्चों का, बच्चों को भी नहीं बख्शा, बूढ़े बुजुर्ग महिलाएं, दलितों की अकलियत, नौजवान लड़कियों की इन लोगों ने बलात्कार किया, घरें जलाई।
कौन लोग?
रणवीर सेना के लोग, ब्रह्मेश्वर जो आप जिसका नाम ले रहे हैं, उसके नेतृत्व में नरसंहार का वो सूत्रधार था। ये तो कानून की बात है, कौन लोग आरोपित है अलग बात है, लेकिन ये आदमी जो नरसंहार रचाता था, गरीबों के, दलितों के खून से होली खेलता था, वैसे आदमी गया तो अच्छी बात है, जाना ही चाहिए, उनको तो सजा होनी चाहिए, आजीवन कड़ी सजा होनी चाहिए थी। वो जनता जनता ने या आपके अनुसार कह रहे हैं कि भाई किसी कोई आरोपित है तो ठीक है, कोई आरोपित हो ही सकते हैं। कानून का जो जांच में आया है, आप हम सबको ही मानते हैं भाई कानून।
Hulas Pandey का नाम सामने आया।
ठीक है, ये तो कानून की बात है, ये उनके जांच में आया है, अब कानूनी प्रक्रिया में चीजें आगे बढ़ेगी। लेकिन हम हम ठीक, हम कैसे कह सकते हैं कि वो मारे हैं?
ठीक है Hulas Pandey,
ये तो हमको कहने का राइट नहीं है ना, कौन मारा है, ये तो सीबीआई कह रहा है।
सीबीआई बोला।
लेकिन हम कह रहे हैं कि परमेश्वर वो कौन ठीक किया, ये हम इस ये हम बात नहीं करना चाहते हैं। नरसंहारी रणवीर सेना प्रमुख अब नहीं है समाज में, ये खुशी की बात है। कानून की बात है, जिन लोगों को उन्होंने आरोपित किया है हम उन पर नहीं खुश हैं। वो तो वो लोग भी तो किस चरित्र के हैं, ये लोग किस चरित्र के हैं बताइए? ये लोग तो खुद सामंती चरित्र के हैं, हम उन पर नहीं खुश हैं। Brahmeshwar Mukhiya समाज में आज नहीं है, रणवीर सेना नहीं है, इस पर हम खुश हैं।
Brahmeshwar Mukhiya को दलितों दलितों के खिलाफ में लगातार कार्य करते रहते थे, लेकिन उनको मारा Bhumihar, जो Hulas Pandey वो तो Bhumihar समाज से हैं।
Brahmeshwar Mukhiya सामंतों के नेता थे, सामंती नरसंहार, सांप्रदायिक नरसंहार के वो सूत्रधार थे, ये मूल बात है, ये ये मूल बात है। और इसलिए वो समाज में आज नहीं है, ये अच्छी बात है बिल्कुल।
उनको किसान का नेता बोलता है Brahmeshwar Mukhiya को सब भाजपा वाले,
अरे अब गरीबों का जो नरसंहार करेगा, जो गर्भ, वो सामंतों के लिए Bihar के गांधी है ना होगा जी, ब्रह्मेश्वर को Bihar के गांधी कहते हैं, तो उनका गांधी गरीबों का नरसंहारी, दलितों का नरसंहारी, बल कातिल उनका गांधी होता है।
तो उनके शहादत दिवस पे भाजपा वाले मनाते हैं।
कोनो जाता है जी?
हैं?
और हम उसी क्षेत्र से आते हैं, मैं उसी क्षेत्र का प्रतिनिधि हूँ जिस क्षेत्र में उनका उसका गांव है Brahmeshwar Mukhiya का, Khopira, उसी क्षेत्र से हम आते हैं।
हम्म,
एकदम वहां के गरीब आम जनता नफरत करती है, नाम से नफरत करती है, नाम से,
किसके नाम से?
Brahmeshwar Mukhiya के नाम से नफरत करती है। और मिट्टी में मिला दिया गया रणवीर सेना को, जनता ने मिट्टी में मिला दिया।
हम्म, तो भाजपा वाले अब शायद
कोई सेना बनेगी गरीबों के खिलाफ में, दलितों के खिलाफ में, जो इनके हक अधिकार, इनके मान सम्मान, इनके जमीन जनवाद की जो लड़ाई चल रही है, सामंती उत्पीड़न से मुक्ति की लड़ाई पूरी तरीके से जो लड़ाई चल रही है, और इस लड़ाई को रोकने के लिए, गरीबों के कर्मा को रोकने के लिए कोई सेना बनेगी उसको ध्वस्त कर दिया जाएगा।
चिराग जी को क्या कहिएगा, उनके पार्टी के नेता हैं।
चिराग जी कहेंगे कि अपराधी, गुंडे, इस सबको आप पार्टी में मत रखिए। हाँ, जो दलितों की बात करते हैं ना, अंबेडकर की बात करते हैं चिराग जी, तो ये अब ये यही लोग से उनकी दलितों की लड़ाई होगी, अंबेडकर का सपना पूरा होगा ऐसे लोगों को पार्टी में रख करके। तो ऐसे लोगों को नहीं रखना चाहिए। जो नौजवान है, महिलाएं हैं, जो गरीबों के लिए संघर्ष करने वाले लोग हैं, उनको ना खास करके जो Dalit अंबेडकर की बात करने वाले लोग हैं, अपनी पार्टी में रखना चाहिए। तो आप Dalit अंबेडकर की बात करिएगा, ईडब्ल्यूएस का सपोर्ट करिएगा, आप Dalit की बात करिएगा और लैंड के सवाल पर कुछ बोलिएगा नहीं, प्राइवेटाइजेशन के सवाल पर आप कुछ बोलिएगा नहीं, कहीं पे उत्पीड़न होगा, दलितों के सवाल पर उत्पीड़न होगा और उत्पीड़नकारी ताकत के साथ रहिएगा, तो ये सब तो माने क्या है, ये ठीक नहीं है।
चिराग राजस्थान चल गए थे एक बार, जब वहाँ Dalit बच्चा को घड़ा से पानी पीने से मार दिया गया था, मारा गया था।
ये ये कहीं कहीं जाते हैं लोग, हम नहीं कह रहे हैं कहीं नहीं जाते हैं लोग, जाते हैं लोग, लेकिन कहाँ जाएंगे? देखते हैं कि कांग्रेसी राज में हो रहा है कि नहीं। हम कह रहे हैं कांग्रेस का राज हो या भाजपा का राज हो, जुल्म करने वाला सामंती मनुवादी ताकत होता है। आप दोनों दोनों जगहों पर जाओ, राज किसी का हो, जुल्म के खिलाफ जाओ, जुल्म के खिलाफ खड़ा हो, ये मूल बात है।
Bihar में जातिगत जनगणना हुआ, दलितों की संख्या आई 20%, तो लोकसभा में 15% है अभी, तो 20% आई, तो अब कितनी भागीदारी मिलेगी?
देखिए, एक तो नया परिसीमन होनी चाहिए। अगर आप Dalit दलितों को S C, S T, E B C, O B C का आरक्षण का दायरा बढ़ा है तो नया परिसीमन होनी चाहिए उसके आधार पर। वो तो संवैधानिक है, खास करके एस सी एस टी वाला तो संवैधानिक है, पहले से ही है कि उसके आबादी के आधार पर Reservation है, पॉपुलेशन के आधार पर उसका Reservation है। तो उसमें ये बात है कि आप नया बनाइए क्षेत्र, हर चाहे वो M L A M P का सीट का मामला हो या सरकारी नौकरी का मामला हो। अब जहां तक बात है कि जनरल सीट पर एस सी एस टी को चुनाव लड़ाने का, जहां तक मुझे जानकारी है, एकमात्र भाकपा माले है जो जनरल सीट पर भी एस सी एस टी से आने वाले लीडर को चुनाव लड़ाती है। उदाहरण के तौर पर 2004 में राम नरेश राम को Ara लोकसभा सीट से जनरल सीट है लड़ाया गया था। उदाहरण के तौर पर हमारे क्षेत्र में करवासिन पंचायत से दसई राम जो मांझी समाज से आते हैं, जनरल सीट से हम लोग टिकट देकर के मुखिया बनाया। वहां सरथुआ पंचायत से हम लोगों ने राजेश्वर राम जो मांझी समाज से हैं उनको पार्टी ने टिकट देकर के मुखिया बनाई।
अच्छा, Laxman Yadav को दिल्ली यूनिवर्सिटी से बर्खास्त कर दिया गया।
देखिए, कॉलेज यूनिवर्सिटी से उठने उठने वाली हर आवाज, चाहे वो छात्र उठाएं चाहे वो शिक्षक उठाएं, बीजेपी खामोश करना चाहती है। तो इसकी जवाब तो कॉलेज यूनिवर्सिटी से भी मिलेगी, वहां से आवाज उठे और खेत खलिहान के जो संतान हैं वहां गए हैं, वही लोग वहां आवाज उठा रहे हैं। तो खेत खलिहानों से आवाज उठे और स्कूल विश्वविद्यालयों से आवाज उठे, उधर खान खदानों से भी आवाज उठे, उधर कल कल कारखाना से भी आवाज उठे, सब जगह से आवाज उठे, बीजेपी को करारा जवाब मिलेगा।
तो अब Laxman Yadav को क्या करना चाहिए?
देखिए, Laxman Yadav जी को अभी तो उनको लड़ना चाहिए, उनकी बर्खास्तगी बिल्कुल अलोकतांत्रिक कदम है। ये संविधान को रौंद करके Laxman Yadav कानून को, कानून का मखौल उड़ा करके, कानून का हत्या करके Laxman यादव जी का डिसमिशन हुआ है। तो उनको तो न्याय के लिए लड़नी चाहिए, उनकी लड़ाई के साथ हम हैं, Laxman Yadav जी के साथ।
अच्छा, राजनीति अच्छा, राजनीति में आना चाहिए कि नहीं?
ये उनकी मामला है, ये उनका मामला है, ये उनका मामला।
प्रचार करने जाइएगा?
अब चुनाव लड़ेंगे, कोई भी लोकतांत्रिक आदमी चुनाव लड़ेगा तो हम लोग समर्थन में रहते ही हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जाइएगा।
अब जाएंगे ना जाएंगे वो उस समय की ना बात है जी, लेकिन वो चुनाव लड़ेंगे तो वो, वो जीते हैं, वो एक, एक, एक डेमोक्रेटिक वॉइस का फेस है, ये अच्छी बात है। अब वो तो परिस्थिति बताएगी ना, उस समय हम कहाँ रहेंगे। ऐसे अभी आपके सामने बोल देंगे कि जाएंगे, अब पता चलेगा कहीं Bihar में बीजेपी के खिलाफ चल रहा है एकदम घमासान जन आंदोलन छिड़ा हुआ है, तो वो भी देखना होता है ना।
तो हमारी बातचीत में आपकी क्या प्रतिक्रिया है वो नीचे कमेंट बॉक्स में दे। फेसबुक पे देखना वीडियो को शेयर कर ले, यूट्यूब पे देखना हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
सुनिए।
धन्यवाद।